दोस्तों, ntpc green energy का आईपीओ आने जा रहा है और आईपीओ आने के पहले ही बाज़ार में बहुत ज़बरदस्त वातावरण बना हुआ है। आईपीओ को लेकर लोगों में बहुत ज़्यादा उत्साह है और इसी को लेकर अब देख सकते हो कि यहाँ पे इसकी डेट के बारे में जानकारी दी जा रही है कि इसकी कब इसकी शुरुआत हो सकती है और कब ये बिडिंग प्रक्रिया पूरी होगी। ये जो डेट निकल कर आई है क्या वाकई में सच है या फिर एक रूमर फैलाया जा रहा है? अभी तक डेट के बारे में क्या कंफर्म खबर आई है उसको समझने की कोशिश करेंगे। सबसे जो बड़ी बात है कि ntpc green energy के इस आईपीओ के पहले ही ntpc का शेयर रोज़ नए इतिहास रच रहा है। आज भी इसने एक फ्रेश ऑल टाइम हाई बना दी है। क्या आईपीओ में अप्लाई के पहले हमें ntpc लिमिटेड में निवेश करना चाहिए? क्योंकि अगर हम इसमें निवेश करते हैं तो हमें डबल मौका मिलेगा आईपीओ में अप्लाई का, एक तरफ शेयर होल्डर कोटे में और एक जनरल कोटे में। तो क्या निवेश कर ले इस समय, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले ntpc लिमिटेड के कारोबार की बात करें तो आज स्टॉक की शुरुआत तो फ्लैट हुई 436 पर जो क्लोजिंग थी फ्राइडे की, लेकिन इंट्राडे में इसने एक ज़बरदस्त दौड़ लगाई, 448 पर चला गया, बहुत ही बेहतर। जो लो है वो 433 का है। तो स्टॉक के अंदर कुछ गिरावट हुई, लेकिन जो तेज़ी बनी वो बहुत ही शानदार। इस समय स्टॉक 437 के आसपास ट्रेड कर रहा है, 0.034% की मामूली सी तेज़ी है। यानी आप देख सकते हो कि एक शानदार हाई बना के स्टॉक में फिर प्रॉफिट बुकिंग आ गई। तो आज इसने 448 का ऑल टाइम हाई बनाया, एक बिल्कुल नया इतिहास रच दिया है। अब ये स्टॉक की परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो लगातार दौड़ रहा है। ये 11 सितंबर को स्टॉक 400 से भी नीचे था, यानी 489 पर इसने क्लोजिंग दी थी। जो 390 के आसपास स्टॉक था वो आज 448 तक चला गया। यानी बहुत ही कम समय में आप देखें तो 15-20 दिनों में स्टॉक में कम से कम 60 रुपये का बड़ा जंप देखने को मिला। बहुत ही बेहतर प्रदर्शन किया है और लगातार दौड़ रहा है। अब यहाँ पे ntpc लिमिटेड को आगे की संभावनाओं को अगर तलाशे तो अनुज सिंघल ntpc के शेयर को लेकर बहुत ज़्यादा बुलिश है। तो देख सकते हो कि सीएनबीसी आवाज़ के एंकर अनुज सिंघल और ntpc green के पास अभी उनका कहना है कि 3.2 गीगावाट की ऑपरेशनल कैपेसिटी है और 1 गीगावाट सोलर और 100 विंड मेगावाट की विंड कैपेसिटी इनके पास है। 2032 तक की क्षमता को 19 गुना बढ़ाकर 60 गीगावाट तक करने की उन्होंने तैयारी कर ली है। कैपेसिटी में 44% सीएजीआर ग्रोथ संभव है। ntpc green energy hundred, ten thousand crore rupees का आईपीओ के लिए इन्होंने डीआरएचपी दाखिल कर दी है। ntpc green में ntpc का हिस्सा 10 से लेकर 15% तक घट सकता है इस आईपीओ के माध्यम से। ऐसी स्थिति में ntpc का आरई कारोबार कोल के दुगुने प्रीमियम पर है। ऐसे में शेयर में मौजूदा भाव से 5 से 11% की तेजी की गुंजाइश दिख रही है।
और देख सकते हो कि यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि जेफरीज ने भी आज इस स्टॉक की खरीदारी की सलाह दे दी है, उन्होंने इसका 485 का टारगेट दे दिया है। तो जेफरीज इस समय बुलिश है, उन्होंने खरीदारी की सलाह दे दी है आईपीओ के पहले ही। और अनुज सिंघल के हिसाब से भी स्टॉक में बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद कर रहे हैं, निवेश के बारे में सोचा जा सकता है। अब यहाँ पे ntpc green energy के आईपीओ को लेकर उसकी जीएमपी, उसकी ipo date को लेकर कुछ अपडेट निकल के आ रही है। वैसे ये अपडेट अभी फ़िलहाल तो कह सकते हैं कि सिर्फ रूमर बेस है, क्योंकि कंपनी की तरफ से इसकी कोई जानकारी अभी मिली नहीं है, न ही किसी वेबसाइट ने इसको शेयर किया है। तो देख सकते हो कि ntpc green energy का आईपीओ जो देख सकते हो कि 18 सितंबर 2024 को इसकी, अ, देख सकते हो कि फाइल की गई थी पब्लिक ऑफरिंग आईपीओ के लिए, ड्राफ्ट किए गए पेपर, तो 10,000 करोड़ का आईपीओ लाना है। और इसके लिए अगर आप देखें तो इन्होंने 18 सितंबर को ही अपने डॉक्यूमेंट सबमिट किए। अब यहाँ पे देख सकते हो कि खबरें जो निकल के आ रही है कि आईपीओ है जो बिडिंग प्रक्रिया वो 9 सितंबर 2024 से शुरू होगी और 12 नवंबर 2024 को ख़त्म हो जाएगी। और इसकी जो अलॉटमेंट है वो 14 नवंबर गुरुवार को कंप्लीट होगी। तो ये लिस्टिंग की जो डेट है वो भी बताई गई कि 18 नवंबर 2024 को इसकी लिस्टिंग हो जाएगी। तो आईपीओ खुलने की डेट यहाँ पे 9 नवंबर बताई जा रही है और 18 नवंबर को एनएसई बीएसई पे लिस्ट होगा ये कहा जा रहा है। लेकिन ये जो अपडेट है इस पे अभी फ़िलहाल बिल्कुल भरोसा नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ये देख सकते हो कि कंपनी की तरफ से इसके बारे में कोई जानकारी दी नहीं गई है और न ही यहाँ पे एक्सचेंज पे कोई जानकारी है। साथ में किसी भी बड़ी किसी वेबसाइट ने भी इसकी जानकारी नहीं दी है। तो ये अधूरी अधूरी जानकारी है, या एक तरह से कह सकते हैं कि एक सिर्फ हवा में तीर छोड़ा गया है, भरोसा अभी है नहीं। डेट ये अभी फाइनल नहीं हुई है, क्योंकि अभी तक सेबी की तरफ से हो या फिर एक्सचेंज की तरफ से हो, कंपनी की तरफ से कहीं से कोई इसको अभी तक एक सिग्नल भी नहीं आया है। तो ये खबरें जो निकल के आ रही है फिलहाल ये अभी अफवाह के दौर है, लेकिन लग रहा है कि नवंबर में आईपीओ आएगा, ऐसी संभावना तो बनी है। सभी वेबसाइट ने कहा है कि नवंबर के पहले सप्ताह में ही आईपीओ आएगा, तो हो सकता है कि ये डेट सच भी हो, लेकिन अभी तक इसको कंफर्म नहीं कहा जा सकता, परंतु इतना सच है कि नवंबर में आ जाएगा आईपीओ। अब यहाँ पे देख सकते हो कि इन्होंने आईपीओ लाने के पहले ही बहुत बड़ा फैसला किया जो गेम चेंजर साबित हो सकता है। 10 गीगावाट का एक रिन्यूएबल एनर्जी पार्क बनाने की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए महाराष्ट्र की कंपनी के साथ में इन्होंने जॉइंट वेंचर्स बना लिया है। ये 10 गीगावाट का जो प्रोजेक्ट है बड़ा गेम चेंजर साबित हो सकता है, काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है और ये महाराष्ट्र में हो सकता है या फिर अदर स्टेट में कहीं पर भी इसको बनाया जा सकता है, प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया जा सकता है। लेकिन आने वाले समय जिस तरह से तेज़ी से ntpc निर्णय ले रहे, वाकई में ये स्टॉक आने वाले समय बेहतर करेगा और ntpc green energy का जो आईपीओ है वो भी लोगों का निवेश डबल कर सकता है। हमने इरडा के समय में भी देखा, वो भी ग्रीन एनर्जी सेक्टर से संबंधित फाइनेंस कंपनी है, लिस्टिंग के बाद भी बहुत ज़बरदस्त दौड़ा और यही संभावना यहाँ पे हो रही है। अब कितने प्राइस पे आता है सबसे बड़ी बात है। जैसे हमने देखा कि सरकारी जो भी आईपीओ आते हैं सस्ते ही आते हैं, चाहे आईआरएफसी देख ले, इरडा देख ले या फिर आरवीएनएल देख ले, सरकार हमेशा जो आईपीओ है बहुत सस्ता देती है। ऐसे में प्राइस बढ़ने की संभावना काफ़ी ज़्यादा हो जाती है प्राइवेट सेक्टर के मुकाबले। तो बिल्कुल यहाँ पे एक अच्छा मौका है, आपको आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए और आपको इस समय शेयर खरीदने चाहिए ntpc के, ताकि शेयर होल्डर कोटे में भी आपको मौका मिल जाए। दोनों जगह अप्लाई करेंगे तो चांस बढ़ जाएंगे और अगर बाद को आईपीओ में अलॉट ना भी हो तो बाज़ार से जैसे लिस्टिंग के बाद उसमें ख़रीदारी करनी चाहिए, क्योंकि उसके बाद भी बढ़ने की संभावना काफ़ी ज़्यादा रह जाती है। अच्छा मौका उन लोगों को भी मिल जाएगा जो बाज़ार से ख़रीदेंगे। अब यहाँ पे कंपनी का जो बड़ा प्लान है, करीब 2032 तक 60 गीगावाट की रिन्यूएबल कैपेसिटी को बढ़ाने जा रहे हैं और 10 गीगावाट का तो इन्होंने अभी देख लो कि एक जॉइंट वेंचर्स के माध्यम से ऐलान भी कर दिया। तो ये 60 गीगावाट हो सकता है कि उससे आगे भी इनकी पोर्टफोलियो बढ़ जाए। तो बिल्कुल ये एक बेहतर स्टॉक है ntpc भी, और एन जो ग्रीन एनर्जी सेक्टर का जो आईपीओ आएगा वो भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है लोगों के लिए, निवेश का जरिया है और आने वाले समय भी बेहतर कर सकता है। वैसे इसमें कुछ रिस्क है, ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए। कंपनी के 60% जो प्रोजेक्ट है वो राजस्थान में लोकेटेड है, यानी वहाँ पे अगर सरकार बदल जाती है या फिर कोई और नई पॉलिसी लाई जाती है तो उसका असर कंपनी के परफॉर्मेंस पे पड़ेगा, ये आपको खास ध्यान रखना है। इसके अलावा कंपनी का सारा दारोमदार गवर्नमेंट के सपोर्ट के ऊपर है, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के ऊपर है। अगर कुछ में कुछ बदलाव होता है तो भी कंपनी के लिए निगेटिव असर देखने को मिल सकता है। वैसे अक्टूबर से लेकर नवंबर तक देखें तो करीब 60,000 करोड़ के आईपीओ आने जा रहे हैं। बड़े-बड़े आईपीओ इस समय एक समय से लिस्ट में खड़े हैं, जिसमें आप देखो कि ntpc green energy तो है ही, साथ में कोरिया कंपनी हुंडई मोटर भी अपना आईपीओ लेने जा रही है, जो देश का सबसे बड़ा आईपीओ हो सकता है। इसके अलावा फूड सर्विस प्रोवाइड करने वाली कंपनी स्विगी भी अपना आईपीओ लाने जा रही है। इसके अलावा Afcons infrastructure, Waaree engineering, Niva Bupa life health insurance और इसके अलावा मोबीक्विक सिस्टम, गरुड़ा कंस्ट्रक्शन, ये भी आईपीओ आने वाले हैं अक्टूबर से नवंबर। इस समय आईपीओ बाज़ार में अच्छा रिटर्न भी मिल रहा है। कुछ आईपीओ जरूर तकलीफ दे रहे हैं, लेकिन ओवरऑल आईपीओ का प्रदर्शन अच्छा है, तो एक अच्छा मौका तो अभी आया हुआ है अच्छे आईपीओ में दाव लगाने का। वैसे कंपनी ने कहा है कि आईपीओ लाने से पहले वो सिंगापुर और मुंबई में रोड शोज भी करने जा रहे हैं लोगों को इससे जोड़ने के लिए। तो कुल मिला के ntpc green energy के आईपीओ में अप्लाई बिल्कुल करना ही चाहिए, कोई ऐसा उसमें दो राय नहीं है। दूसरी तरफ ntpc के शेयर में भी निवेश करना चाहिए क्योंकि उसकी प्राइस भी बढ़ती हुई दिखाई देगी। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है, दाव लगा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.